नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका चैनल Agriakash पे। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आलू के पछेती jhulsa rog की, जिसको अंग्रेजी में lateblight कहा जाता है। किसान भाइयों, यह रोग कैसे लगता है, इसकी शुरुआत कब से हुई और इसके लक्षण क्या होते हैं, और वीडियो के अंतिम में मैं आपको बताऊं कि इस पे नियंत्रण कैसे रखा जा सकता है और इस पे कौन सी दवा का छिड़काव करके हम इस पे नियंत्रण रख सकते हैं। तो ये सारी जानकारी आप पूरी देखिएगा, वीडियो को आप पूरा देखिएगा, तभी आप अच्छे समझ पाएंगे, क्योंकि इस वीडियो में आपको शुरू से लेकर अंत तक जानकारी दूंगा। अगर आपने इस वीडियो को देख लिया तो आज के बाद आपके आलू में कभी भी lateblight यानी jhulsa rog नहीं लगेगा, ये मेरा दावा है। तो ये मेरा जो दावा है, अगर इसको आप सही करना चाहते हैं, यानी आप अपने आलू में कभी भी jhulsa rog नहीं देखना चाहते, तो ये वीडियो पूरा आप देखिएगा। और चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल के आइकन को भी प्रेस करें, ताकि आने वाली जो वीडियो की नोटिफिकेशन है वो भी तो आपको देखनी है। तो चलिए शुरू करते हैं। किसान भाइयों, आलू का जो पछेती jhulsa rog होता है, अगर हम बात करें कि इसको हम अलग नाम पे कहीं-कहीं इसको आयरिस अंगमारी के नाम से भी जाना जाता है। यह आलू में लगने वाला महत्वपूर्ण और सबसे ज़्यादा नुकसान करने वाला लेकिन सबसे विनाशकारी रोग है। किसान भाइयों, महत्वपूर्ण एवं सबसे विनाशकारी रोग जो है ये, इसकी पूरी दुनिया में हर जगह पाया जाता है। जहाँ भी दुनिया में आलू की खेती की जाती है वहाँ पे ये पाया जाता है। अगर हम बात करें इसकी शुरुआत कहाँ से हुई, तो किसान भाइयों, इसका जो जन्म है वह अमेरिका के उत्तरी एडेंस नाम की जगह पे हुआ। यह भारत में कैसे आया ये भी मैं आपको बताऊंगा। एडेंस से देशों में जब फैला तब उस समय 1970, माफ़ कीजिएगा 1870 से 1880 के बीच में यूरोप से भारत में आलू मंगाया गया, आलू का बीज। तो वो आलू ला के भारत में बुआई की गई, तो उन देशों से यह रोग भारत में भी फैल गया। किसान भाइयों, आलू का पछेती jhulsa rog का जो कारण होता है वो हम जानते हैं कि लगता क्यों है। सबसे पहले अगर हम उसका कारण नहीं जानेंगे, सीधा हम उपचार पर जाएंगे तो हम गलती कर देंगे। इसलिए पहले हमें कारण जानना उसका किसान भाइयों बहुत ही ज़रूरी होता है। चलिए जानते हैं कारण। किसान भाइयों, सब्जियों का राजा आलू जो है, इसमें लगने वाला है विनाशकारी रोग फाइटोफ्थोरा इन्फेस्टेंस नामक कवक की वजह से फैलता है। अगर आपको अंग्रेजी शब्द थोड़ा कम समझ में आया तो मैं फिर से नाम लेता हूँ। फाइटोफ्थोरा इन्फेस्टेंस नामक एक कवक होता है जिसकी वजह से यह रोग फैलता है, जो कि कवकों को एक विशेष श्रेणी में मैक्टोफेशियन से संबंधित होता है। इस रोग में कि जो जीवन चक्र होता है, इन अवस्था में मुख्य रूप से जब आर्द्रता और तापमान काफ़ी प्रभावित करता है, यानी इसके इस रोग के लगने में मौसम का बहुत बड़ा रोल होता है। किसान भाइयों, मौसम का जैसे आजकल हाल ही में बारिश हुई है तो आलू में रोग काफ़ी तेज़ दौड़ रहे हैं, ये आप भी देख रहे होंगे। तो रोग के जो ये फैल रहा, फैलता है, इसका मुख्य रूप से आर्द्र तापमान से काफ़ी प्रभावित करता है। रोग की जो बढ़वार है वह संक्रमण के लिए 16 डिग्री सेंटीग्रेड का तापमान के बीच में उपयुक्त माना जाता है। 16 डिग्री से लेकर 20 डिग्री के तापमान पर यह रोग काफ़ी तेज़ी से फैलता है। तापमान के बीच उपयुक्त माना जाता है। इससे अधिक यानी 30 डिग्री तीस डिग्री सेल्सियस के अधिक तापमान पर आलू की पछेती jhulsa rog रोक देता है। यानी अगर मौसम में तापमान ज़्यादा है तब जो है यह रोग कम लगता है, लेकिन अगर नमी है और तापमान कम है तब इस रोग के लगने के चांस जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा होते हैं। किसान भाइयों, अब हम बात करते हैं jhulsa rog के, के लक्षण क्या होते हैं। किसान भाई जो इसके लक्षण होते हैं, यह सबसे पहले ज़मीन के समीप वाली पत्तियों यानी जो मिट्टी से जो सतह पर जो आखिरी पत्तियां होती हैं उस पर सबसे पहले दिखाई देता है। फूल आने के समय यानी जब किसी किसी आलू में देखते हैं आप फूल आता है तो उस समय कभी-कभी यह प्रकट हो सकते हैं। यदि रोग के लक्षण की बात करें तो यह प्रभावित पत्तियों पर वृत्ताकार यानी गोला आकार के अनियमित रंग के हल्के पीले व हरे धब्बे हो जाते हैं। यह किनारों से शुरू होते हैं और बीच की ओर बढ़ने लगते हैं। नम मौसम मिलते हैं यह रोग पूरी तरह से फैल जाते हैं। अगर यह मौसम लगातार बना रहता है, हल्की सी भी बूंदाबांदी हो जाती जैसे कि आजकल कुछ समय पहले हुई थी, तो पौधों के सभी कोमल व मुलायम भाग जो होते हैं, जिसे जो उसके नम यानी मुलायम भाग होते हैं, उनको विशेष रूप से जला देता है। उनमें बहुत ही बुरा रोग का असर होता है, वो पौधे जल जाते हैं और उनमें एक अलग तरह की बदबू भी आने लगती है। मौसम जब शुष्क होने लगता है तो पत्तियां थोड़े से कत्थई रंग के हो जाती हैं और फिर यह कड़े होकर सिकुड़ जाते हैं, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। अब हमने ये जान लिया कि यह रोग कैसे लगता है, इसके कारण क्या हैं और यह कहाँ से इसका जन्म हुआ। अब हम ये समझते हैं कि इस पर नियंत्रण कैसे रखा जाए, यानी हम क्या ऐसा कर सकते हैं जिससे कि इस पे हम नियंत्रण रख सकें। किसान भाइयों, आलू की बुआई के लिए आप हमेशा स्वस्थ एवं रोग मुक्त बीज का ही चुनाव करें, प्रमाणित बीजों का ही चुनाव करें। आलू की खुदाई के बाद रोगग्रस्त जो पौधा है और उसके जो रोगग्रस्त आलू हैं उनको हमें जला देना चाहिए या हमें उसको खेत में ही नष्ट कर देना चाहिए किसी भी तरीके से। खेत में या उसके आसपास कोई भी खरपतवार नहीं उगने देना चाहिए, क्योंकि यह खरपतवार इसमें से मृतजीवी के रूप में आपको फिर से परेशान करेंगे। अभी आप कह रहे होंगे कि ये खरपतवार कैसे परेशान करेंगे। किसान भाइयों, जो कीड़े होते हैं यानी जो फसल को नुकसान पहुंचाने वाले होते हैं, वो इन मृतजीवी के आसपास ही होते हैं। फसल की खुदाई जब पूरी हो जाए और यानी जब फसल की खुदाई हमें करनी है तो पूरी तरह से पकी हुई फसल की ही हमें खुदाई करनी चाहिए और पौधों को खेत के में ही सूख देना चाहिए, यानी जब पौधे सूख जाएं खेत में तभी हमें उसकी खुदाई कर देनी चाहिए, करनी चाहिए और आलू की फसल को हमें पका कर के ही उसकी खुदाई करनी चाहिए। आलू की फसल में अत्यधिक नाइट्रोजन उर्वरकों को एवं अधिक सिंचाई से बचना चाहिए। किसान भाइयों, आलू की फसल में हमें ज़्यादा खाद और ज़्यादा सिंचाई दोनों चीज़ों से बचना चाहिए, क्योंकि जैसे कि हमने आपको बताया कि जो रोग है ये नमी से फैलता है और आप बार बार सिंचाई कर रहे हैं, ज़्यादा ज़्यादा खाद डाल रहे हैं, फिर भी यह रोग फैल जाएगा। और जैसे कि हमने आपको बताया या आप खुद भी जानते हैं कि अगर ये रोग फैला तो कहानी सीधा ख़त्म ही है, तो हमें ऐसा नहीं करना है। किसान भाइयों, उसके बाद हमें है कि आलू की बुआई के पहले हमें एक मिनट तक उसे ट्राइकोडर्मा या फिर हम अलग अलग तरीके से उपचार करने के तरीके होते हैं, हमें उस तरीके से उपचार कर लेना चाहिए। किसान भाइयों, अब हम ये तो हमने बताया कि सावधानियां क्या हैं, लक्षण क्या हैं, लेकिन अगर आलू में रोग लग गया है तब क्या करेंगे? तो किसान भाइयों, अब हम बताते हैं आपको क्या करना है। किसान भाइयों, अगर आपके खेत में लक्षण दिख रहे हैं, यानी ये बात पक्की है कि आपके खेत में यह रोग लग चुका है, तो आपको बोर्डो मिश्रण आता है चार दशमलव चार दशमलव पाँच जीरो कॉपर ऑक्सी फ्लोराइड का, इसे जीरो दशमलव तीन प्रतिशत का छिड़काव आपको करना है। बारह से पंद्रह दिन के अंतराल पर आपको इसे दो से तीन बार छिड़कना है। इससे अगर आपका रोग अभी शुरू हुआ या कुछ दिन पहले ही शुरू हुआ है, पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगा। और अगर ये आधा से ज़्यादा जीत चुका है तो ये उसी पर रुक जाएगा और आपकी फसल को नुकसान कम से कम करेगा। किसान भाइयों, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। मैंने पूरी जानकारी दी है। अगर आप वीडियो के में आपका कोई सवाल बचा हुआ है तो वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए और जानकारी अच्छी लगी है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह कंटेंट मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। तो मिलते हैं किसी एक और वीडियो में।